माता रानी के नवरात्रे चल रहे हैं तो हिंदू धर्म के लोग माइक लाउड स्पीकर लगा ले तो आपको तकलीफ हो जाए। अगर मुस्लिम लोग रमज़ान के दिनों में अजान पढ़ ले माइक ला के तो आपको तकलीफ हो जाए। आपको हर चीज़ से तकलीफ है।
आपको अजान से दिक्कत है कि नहीं?
नहीं, क्यों दिक्कत होगी? भारतीय जनता पार्टी की बहुत गंदी और बहुत पुरानी आदत है। भारतीय जनता पार्टी अपने कुछ लोगों को भगवान श्री राम की रामनवमी के पावन पर्व पर, वो वीडियो भी मेरे पास में है, वो भी मैं आज आपको भी दिखाऊंगा। ये ध्वनि प्रदूषण जो होता है, ये ध्वनि प्रदूषण क्या भारतीय जनता पार्टी का जब कैंपेनिंग चलता है तब नहीं होता? जब नरेंद्र मोदी जी जो है वो थालियां पिटवाते हैं, थाली से क्या फायदा होता है? नॉइज पॉल्यूशन फैलता है, तब नहीं होता क्या? साढ़े छह बजे और सारे के सारे निकल जाएंगे घर से ढोल लेकर, ठीक है। ये ध्वनि प्रदूषण जब नहीं होता जब भारतीय जनता पार्टी की बड़ी बड़ी रैलियां और जुलूस निकलते हैं, कहाँ चला जाता है आपका जुलूस? वो भी लोग एक इंसानियत वाले लोग हैं, वो भी मानवता वाले लोग हैं, उनके अंदर धर्म का जहर घोला गया है, उनको हिंदू और मुस्लिम के नाम पे लड़ाया गया है। मैं आपको एक वीडियो दिखाना चाहता हूं और मैं कहूंगा कि ये वीडियो प्लीज, ये वीडियो पूरी आप अपने चैनल को दिखाइए। मैं हिंदुस्तान
क्या अजान से आपके नींद में खलल तो नहीं पड़ती है?
नहीं, हमारे तो किसी भी नींद में खलल नहीं पड़ती। और बल्कि आपको मैं एक बात बता दूं कि इस देश के अंदर भारतीय जनता पार्टी जो है वो इन सब मुद्दों को क्यों उठाती है, उसका सबसे बड़ा कारण ये है।
नमस्कार, मैं दानिश अंसार और आप देख रहे हैं पीआरवी। हमारे साथ बातचीत करने के लिए सोशल एक्टिविस्ट mohit sharma मौजूद है। अजान विवाद जो है थमने का नाम नहीं ले रहा है। रमज़ान का महीना है, रमज़ान चल रहा है, ऐसे में तमाम जगह अजान का जो है विरोध किया जा रहा है कि loudspeaker से अजान ना हो। कर्नाटक में आवाज़ को नापने की मशीन तक लगाई जाने की बात चल रही है। mohit sharma है। mohit sharma, अजान की विवाद जिस तरीके से चल रहा है कि loudspeaker हटाया जाए, बीजेपी कोटे के बिहार के मंत्री हैं जनक राम, उन्होंने कहा है कि अजान पूरे देश में बंद कर देनी चाहिए जो loudspeaker होता है, क्या कहेंगे?
बीजेपी के कोटे के जो मंत्री हैं जनक राम, उनसे जरा ये तो कह लीजिए, जनक जी जरा देख लीजिए आपके बिहार के अंदर पुल के पुल गायब हो रहे हैं, उस पर ध्यान नहीं दे रहे हैं, पूरा पुल ही गायब करके फेंक दिया, पता चला आपको? ये फालतू भरी ध्यानों में तो आप, बातों में तो आपका बहुत ध्यान जाता है। आपको मौलाना या पंडित बनाया, आपको नेता बनाया है, हैं? अगली बार आप चुनाव लड़िएगा मंदिर का या मस्जिद का, ठीक है ना, उसके बाद बात करिएगा आप। और आप एक बात बताइए, आपको बड़ी तकलीफ है जब आपकी पार्टी के नेता पूरा बड़े-बड़े माइक और भोंपू लगा के इलेक्शन कैंपेनिंग और रैलियां करते हैं, उससे आपको कोई तकलीफ नहीं होती है। लेकिन अभी जरा देश के अंदर माता रानी के नवरात्रे चल रहे हैं तो हिंदू धर्म के लोग माइक loudspeaker लगा ले तो आपको तकलीफ हो जाए। अगर मुस्लिम लोग रमज़ान के दिनों में अजान पढ़ ले माइक ला के तो आपको तकलीफ हो जाए। आपको हर चीज़ से तकलीफ है।
आपको अजान से दिक्कत है कि नहीं?
नहीं, क्यों दिक्कत होगी? अरे भैया, हमारे माता रानी के नवरात्रे भी तो चल रहे थे। हमारी माता रानी के नवरात्रे में हमारे यहाँ पर गली गली में सब जगह जागरण हो रहे थे, माता रानी की चौकी लग रही थी, तो हमें क्यों आपत्ति होगी? और लेकिन मैं आपको एक चीज़ दिखा दूं, इस देश के अंदर नफरत का जहर घोलने वाले भारतीय जनता पार्टी के लोग, ठीक है ना, आज मैं आपको एक बात सीधे तौर पे कहना चाहता हूँ, आरएसएस और बजरंग दल, आरएसएस और बजरंग दल जिनको लोग गलत कहते हैं या उनके लिए गलत बातें बोलते हैं, मैं आपको बताता हूँ, वो भी लोग एक इंसानियत वाले लोग हैं, वो भी मानवता वाले लोग हैं। उनके अंदर धर्म का जहर घोला गया है, उनको हिंदू और मुस्लिम के नाम पे लड़ाया गया है। मैं आपको एक वीडियो दिखाना चाहता हूँ और मैं कहूँगा कि ये वीडियो प्लीज़, ये वीडियो पूरी आप अपने चैनल को दिखाइए। मैं हिंदुस्तान के अंदर लोगों को दिखाना चाहता हूँ कि कैसे भगवाधारी लोग और कैसे वाइट कुर्ते वाले लोग, यानी हिंदू और मुस्लिम एक साथ एक दूसरे को गले मिल रहे हैं। देखिए आप, और फोटो भी खींच रही है, देखिए पूरा क्लोज करके इसको दिखाइएगा
साथ में रामनवमी रामनवमी मना रहे हैं।
जी।
तो ये तो अच्छी तस्वीर है, लेकिन कुछ तस्वीर ऐसे भी आई है, आप भी देखोगे कि मस्जिद पे म, म, मस्जिद पे भगवा लगाया गया, उस पर क्या कहेंगे?
इसमें गाना भी कितना अच्छा लिखा हुआ है उन्होंने, इसमें लिखा है,
कुछ ऐसी तस्वीर भी आई है।
इसमें गाना भी यही है कि छोड़ो कल की बातें, कल की बात पुरानी, नए दौर में लिखेंगे हम मिलकर नई कहानी, हम हिंदुस्तानी। पूरा देश आज चिल्ला रहा है कि हम हिंदुस्तानी, हम हिंदुस्तानी। ये नफरत का जहर घोलने वाले लोग भारतीय जनता पार्टी के लोग।
तो जो तस्वीर वायरल हो रहा है उस पर आप क्यों नहीं बोल रहे हैं जिसपे मस्जिद पे भगवा लगाया जा रहा है? क्या कहेंगे उस पर?
बताता हूं आपको, भारतीय जनता पार्टी की बहुत गंदी और बहुत पुरानी आदत है।
हाँ, कौन लोग हैं?
भारतीय जनता पार्टी अपने कुछ लोगों को भगवान श्री राम की रामनवमी के पावन पर्व पर, जब मुस्लिम भाई जो हैं वो हिंदू भाइयों के रामनवमी के अवसर पर कई जगह उनको पानी पिला रहे थे, शरबत पिला रहे थे, वो वीडियो भी मेरे पास में है, वो भी मैं आज आपको अभी दिखाऊंगा। उसके बाद में कुछ लोग ऐसे हैं भारतीय जनता पार्टी के लोग जो रैलियों के अंदर या हिंदू धर्म के पर्व के अंदर छोड़े जाते हैं ताकि हिंदू धर्म का जो पर्व है वो खराब हो जाए और उसका सारा इल्ज़ाम मुस्लिम भाइयों के ऊपर लगाया जाए। तो भारतीय जनता पार्टी इसी प्रकार की राजनीति करती है। रामनवमी के पर्व पर मध्य प्रदेश से लेकर गुजरात तक पूरा प्रदेश जला। रामनवमी के पर्व पर देश की राजधानी दिल्ली के अंदर किस तरीके से छात्रों को मारा गया, रामनवमी के पावन पर्व पर भगवान श्री राम के दिन के अवसर पर किस तरीके से मध्य प्रदेश के अंदर लोगों को मारा गया, पीटा गया। भारतीय जनता पार्टी इतनी गंदी राजनीति करती है, जब देश की राजधानी दिल्ली के अंदर दंगे हुए तो उसके अंदर बजरंग दल और आरएसएस के लोग भी मरे, उसमें भी किसी माँ की कोख उजड़ी, किसी माँ ने अपने बेटे को खोया, किसी माँ ने अपने भाई को खोया, किसी बहन ने अपने भाई को खोया, किसी पिता ने अपने बेटे को खोया, तो वो भी किसी माँ का बेटा है। तो ये लोगों के मन में नफरत भरी जा रही है।
क्या अजान से आपके नींद में खलल तो नहीं पड़ती है?
नहीं, हमारे तो किसी भी नींद में खलल नहीं पड़ती। और बल्कि आपको मैं एक बात बता दूं कि इस देश के अंदर भारतीय जनता पार्टी जो है वो इन सब मुद्दों को क्यों उठाती है, उसका सबसे बड़ा कारण ये है, भारतीय जनता पार्टी के राज में, बुलडोजर बाबा के राज में इतना ज़्यादा लोगों के हौसले बुलंद हो गए हैं कि अधिकारी तक अपने कर्मचारियों से महिला की डिमांड कर रहे हैं। तो इन सब मुद्दों को कैसे हटाया जाए? जब आप सोचिए एक अधिकारी अपने ही कर्मचारी से कहता है कि तुम अपनी महिला को मुझे भेज दो अगर तुम्हें ट्रांसफ़र चाहिए तो, और जहां कहोगे वहां ट्रांसफ़र मिल जाएगा, तो सोचिए कि उस अधिकारी का बर्ताव देश की आम जनता से कैसा रहता होगा।
मुद्दे से भटक जा रहे हैं। आप बताइए, ध्वनि प्रदूषण आप कह रहे हैं कि नहीं आपको कोई दिक्कत नहीं, लेकिन ध्वनि प्रदूषण नाम की कोई चीज़ होती है, इसलिए भी कर्नाटक में मापदंड लगाया गया कि आवाज़ कितनी होनी चाहिए, नहीं होनी चाहिए।
सुन लीजिए, अरे आप एक बात बता, नहीं नहीं तो ये ध्वनि सुन लीजिए, ये ध्वनि प्रदूषण जो होता है, ये ध्वनि प्रदूषण क्या भारतीय जनता पार्टी का जब कैंपेनिंग चलता है तब नहीं होता?
ध्वनि प्रदूषण की चिंता mohit sharma करते हैं। हाँ,
बताइए, इस बात का आप मुझे जवाब दीजिए। ये ध्वनि प्रदूषण जब नहीं होता जब नरेंद्र मोदी जी जो हैं वो थालियां पिटवाते हैं, थाली से क्या फायदा होता है? नॉइस पॉल्यूशन फैलता है, तब नहीं होता क्या? साढ़े छह बजे और सारे के सारे निकल जाएंगे घर से ढोल लेकर, ठीक है। ये ध्वनि प्रदूषण जब नहीं होता जब भारतीय जनता पार्टी की बड़ी बड़ी रैलियां और जुलूस निकलते हैं। कहाँ चला जाता है आपका जुलूस, कहाँ चला जाता है नॉइस पॉल्यूशन?
मतलब विरोध नहीं होना चाहिए आपके अनुसार।
मेरे अनुसार क्या किसी के अनुसार कोई भी व्यक्ति नहीं चाहता। भाई हमारे घर के पास में मंदिर है, हम हिंदू धर्म के लोग हैं, हमें मंदिर की आरती सुबह सुबह सुनना अच्छा लगता है, बहुत अच्छा लगता है, बेहद अच्छा लगता है कि सुबह सुबह
अजान से तो दिक्कत हो रही है ना, सो, सोनू निगम को भी दिक्कत हो रही है, प्रज्ञा मिश्रा को भी दिक्कत हो रही है, प्रज्ञा ठाकुर को।
सोनू निगम, अरे सुन लीजिए, सोनू निगम को, सोनू निगम को दिक्कत हो रही है तो सोनू निगम के गाने अगर जो डीजे पे चलते हैं तो उससे भी नॉइज़ पॉल्यूशन होता है। तो सोनू निगम अपने गानों को बजवाना बंद कर दें, सोनू निगम गाना गाना बंद कर देंगे तो नॉइज़ पॉल्यूशन कम हो जाएगा। नॉइज़ पॉल्यूशन ही तो कम करना है, तो नॉइज़ पॉल्यूशन अगर कम करना है तो लोग सोनू निगम के गाने भी सुनना बंद कर दें, सोनू निगम अपने गाने ही ना गाए, नॉइज़ पॉल्यूशन नहीं होगा, ठीक है ना। तो आप
मुद्दा बड़ा संवेदन गंभीर मुद्दा है, आप हल्के में ले रहे हैं।
कोई गंभीर मुद्दा नहीं है, आपने बना दिया है इनको मुद्दा, ये मुद्दा है कोई है? देश के अंदर मुद्दे बहुत सारे हैं। आपने तो इनको
डिबेट तो चल रहा है नेशनल मीडिया पर लगातार चल रहा है अजान की, हाँ, कह रहे हैं खुदा को याद करना है तो loudspeaker की क्या जरूरत है।
नेशनल मीडिया, नेशनल मीडिया का एक सुन लीजिए, अरे भैया सुन लीजिए, नेशनल मीडिया के तो एक पत्रकार कल रात को जब बंद कराने के लिए गया, नाम लेने की जरूरत नहीं है, और ऐसे पत्रकारों के ऊपर तो मुझे शर्म आती है, शर्म वाक्य में कि उनके पत्रकार को साथ बदतमीजी की गई, उनको मारा गया, पीटा गया, लेकिन नेशनल चैनल के पत्रकार जो दलाली में चूर है, अपने पत्रकार के लिए भी एक शो नहीं कर पाए हैं। बाकी दूसरों के लिए बड़े-बड़े शो कर देंगे, देश में हिंदू मुस्लिम के दंगे भड़काने के लिए बहुत सारे शो कर देंगे, लेकिन इसके लिए इनके पास में कोई शो नहीं है। इसके अलावा मेरे पास में और भी अन्य बहुत सारे मुद्दे हैं। अब कल प्रधानमंत्री मोदी जी का, प्रधानमंत्री मोदी जी बहुत हिंदुत्व वाली बात करते हैं ना, छप्पन इंची छप्पन इंची, सुन लीजिएगा अंधभक्तों, ये कान जो है ना इनको थोड़ा सा खोल लीजिएगा, और नहीं खुलते हैं तो इनमें थोड़ा सा गर्म सरसों का तेल टपका कर इनको खोल के सुनिएगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने पाकिस्तान के जो नए प्रधानमंत्री बने उनको बधाई दी, ठीक है, और वही पाकिस्तान का प्रधानमंत्री हिंदुस्तान के लिए क्या कहता है ये आप सुनिएगा। उन्होंने हिंदुस्तान को लेकर
विदेश नीति भी कोई चीज होती है, देनी पड़ती है बधाई, कहाँ आप उलझ रहे हैं।
विदेश नीति के तहत बधाई दे दी, और वो क्या दे रहे हैं बदले में? सुना है आपने क्या बयान दिया है वहां के प्रधानमंत्री ने? पता है आपको हिंदुस्तान को लेकर क्या टिप्पणी की आपको पता है? और विदेश नीति, आप अपनी विदेश नीति को अपनी जेब में रखिए। जो मेरे देश के अंदर रहकर मेरे भारत माँ को, अगर कोई भारत माँ के जवानों को गोली मारेगा ना, और हमारे देश का कोई भी नेता और मंत्री वहां जाके मिलेगा, तो हम उसे सीधे तौर पे गद्दार कहेंगे। आप उसको बधाई दे रहे हैं, सुन लीजिए, मेरा हमारा क्या का नाता, मेरे क्या रिश्तेदार रह रहे हैं पाकिस्तान में, जो चाय पीने जा रहे हैं, जो सॉल उड़ाने जा रहे हैं, जो वहां पर जा रहे हैं बिरयानी खाने के लिए, उनके रिश्तेदार रहते होंगे तभी वो जा रहे हैं।
नाता था आपका जोड़ देते हैं, टुकड़े टुकड़े गैंग है तो ये है वो है। हाँ।
जो सबसे पहले बधाई दे रहे हैं वो पाकिस्तान के प्रधानमंत्री को बधाई दे रहे हैं, और उधर पाकिस्तान का प्रधानमंत्री हिंदुस्तान के लिए टिप्पणी कर रहा है। प्रधानमंत्री मोदी जी जो है वो दोहरे चरित्र की राजनीति कर रहे हैं। इन्होंने एक रॉलेट एक्ट सुना होगा आपने, नाइनटीन नाइनटी नाइन, नाइनटीन नाइनटीन में आया था ये रॉलेट एक्ट, जो अंग्रेज लेके आए थे ब्रिटिश गवर्नमेंट। इस रॉलेट एक्ट में no lawyer, नो वकील, कुछ नहीं होता था, नो सुनवाई, कुछ भी नहीं, बस डायरेक्ट उठाकर जेल में कर दिया जाता था। वही सेम रॉलेट एक्ट आज इस देश के अंदर चल रहा है। भारतीय जनता पार्टी के राज में किसी की बात नहीं सुनी जाती, कुछ नहीं कहा जाता। और एक बात योगी जी ज़्यादा पढ़े लिखे हैं ना, आपके कानून मंत्री से भी पूछता हूँ, ये बताइए भारत देश के कॉन्स्टिट्यूशन की कौन सी आईपीसी के अंदर बुलडोजर को लेकर मेंशन किया गया है? अगर आप कोई गलत काम करते हैं तो मेरा मानना यह है कि उसका जवाब, उस आपकी गलती का खामियाजा आपको भुगतना चाहिए, ना कि आपके परिवार को। आपके घर पे बुलडोजर क्यों चलेगी? अगर आपका घर आपकी माताजी के नाम पर है या फिर आपका घर आपकी बहन के नाम पर है तो फिर आपकी पर्सनल संपत्ति पर चलनी चाहिए ना। आप तो उन लोगों के घर पे चला रहे हैं।
वो तो कहते हैं अपराधी पे चल रहा है, नॉन स्टॉप चल रहा है।
नहीं, अरे भैया अपराधियों पे चल रहा है, नॉन स्टॉप चल रहा है, तो चला दीजिए ना। लखीमपुर में किस तरीके से वो जो आपके जेई ने जो बात कही है, आपके अधिकारी ने जो बात कही है एक महिला के साथ, उसके घर पे चला दीजिए। अगर आपकी औकात है, आपके अंदर दम है तो चला दीजिए ना। आपके अंदर तो दम ही नहीं है, आप तो दो तरफा राजनीति करते हैं। और इस देश के अंदर के लोगों से कहना चाहता हूं कि ये हिंदू मुस्लिम का मन मुटाव मिटा दीजिए, ये देश बहुत नीचे जा चुका है। एक बात मैं आपको बता दूं, आप नहीं जानते, श्रीलंका आज से कुछ टाइम पहले श्रीलंका में एक झगड़ा चलता था तमिल और सिंगली जाति के बीच। भारतीय जनता पार्टी के लोग पढ़े लिखे कम होते हैं, इसलिए आपको बता रहा हूँ, वहां पर तमिल और सिंगली जाति के लोगों के बीच भाषा को लेकर एक बहुत बड़ा मतभेद था, बहुत बड़ा फैक्टर था। लेकिन आज जब उनके कनस्तर का आटा खाली हुआ तो दोनों कंधे पे हाथ रख के एक साथ मिलकर सड़क पे प्रोटेस्ट कर रहे हैं। तो वही हालत हिंदुस्तान की ना हो जाए, और वो हालत हिंदुस्तान के अगर होने से हमें रोकना है तो हिंदुस्तान के चार सिपाहियों को एक साथ चलना होगा, और वो चार सिपाही हिंदू, मुस्लिम, सिख और ईसाई हैं। वो इस वतन के रखवाले हैं और उन्हें एक साथ चलना होगा, तभी हिंदुस्तान तरक्की कर पाएगा।
तो हर हर
और आप इस देश के अंदर कभी आप हलाल पे, कभी झटके पे, कभी आप देख लीजिए उधर नॉन वेज के ऊपर, ठीक है, फिर उसके बाद में आप मंदिर की अजान को लेकर, अरे आपके पास मुद्दे नहीं है क्या भाई? पेट्रोल कहाँ पहुँच गया, एजुकेशन कहाँ आ गई है, हेल्थ है, डेवलपमेंट, इस पे बात कर लीजिए भाई। आपको हमने नेता मंत्री बनाया है, कोई मौलाना पंडित नहीं बनाया है कि आप इस पर बात करेंगे, इस पर चर्चा करेंगे। आप एक बात मुझे बताइए, आप दंगे कराते हैं, मध्य प्रदेश में दंगे हुए, गुजरात में दंगे हुए, जेएनयू के अंदर लोग पीटे गए, बच्चे स्टूडेंट मारे गए, तीनों जगह की घटना में आप ये देखिएगा, मैं सभी भाइयों से कहना चाहता हूं, चाहे वो बजरंग दल के हों, आरएसएस के हों, चाहे फिर वो जेएनयू के स्टूडेंट्स हों, चाहे फिर वो मुस्लिम भाई हों, सभी भाइयों से कहना चाहता हूं मैं ये कि आप एक बात सोच के देखिए, इन दंगों में मरा तो आखिर कौन मरा? आम जनता। किसी भी दंगे में एक नेता का बेटा मरा तो आप उन नेताओं से ये कहिए कि हम आपके साथ खड़े हैं, लेकिन पहले आप भी इन दंगों में अपने बच्चों को उतारिए। जब आप अपने बच्चों को दंगों से दूर रखते हैं तो दूसरे की मां से कैसे उम्मीद रखते हैं कि दूसरे की मां का बेटा वहां उस दंगे में जाए? क्यों जाए?
मतलब ये जो नफरत फैलाने वाले लोग हैं उनको बहका करके नेता ये करते हैं।
उनको भड़काकर, उनको पैसा दिलवाकर ये लोग भारतीय जनता पार्टी के लोग इस तरीके की गंदी राजनीति करते हैं। और कर्नाटक में जिस तरीके की ये गंदी राजनीति हो रही है ना, ये सिर्फ चुनाव जीतने के लिए। आप इस बात को समझ कर देखिए, भारतीय जनता पार्टी के अंदर भी मुस्लिम नेता हैं, बीजेपी के अंदर मुस्लिम नेता भी उत्तर प्रदेश में बीजेपी के मुस्लिम नेताओं को सुन लीजिए, बीजेपी के मुस्लिम नेताओं को शपथ भी दिलाई गई है, मंत्री पद की शपथ दिलाई गई है।
वो कहते राष्ट्रवादी नेता है जो भी मुसलमान है।
तो आप सोचिए कि बीजेपी जो है वो सिर्फ आपसे वोट की राजनीति करती है। बीजेपी को अगर हिंदू वोट देने से मना कर देगा कल को, तो बीजेपी मुस्लिमों के पैरों में जाके गिर जाएगी। ये बात पूरे देश को समझनी होगी, तभी इस देश की तरक्की हो सकती है।
तो ये हर महीने, हर दो महीने पे अजान अजान, मुसलमान, नमाज, इन तमाम मुद्दे को क्यों नेता ले आते हैं? आखिर
वो इसलिए लेके आते हैं, कोई टॉपिक नहीं है इस देश के अंदर। अगर कोई टॉपिक हो तो आप मुझे बता दीजिए, मैं मान लूँ आपसे। और आप ये देख लीजिए, अमेरिका की सांसद ने pm modi को बताया पिनोशे, पिनोशे एक तानाशाह थे, तो अमेरिका की सांसद ने प्रधानमंत्री जी को पिनोशे बोल दिया है। अब आप ये देख लीजिए, पूरे देश से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को लेकर पता नहीं क्या क्या कहा जाता है, लेकिन कोई डंका नहीं बज रहा है।
मतलब डंका नहीं बज रहा आपके अनुसार।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी वहां अमेरिका रशिया का सेटलमेंट करा रहे हैं, देश में गृह युद्ध छिड़ने की स्थिति आ गई है, लोग आपस में लड़ रहे हैं, मर रहे हैं। प्रधानमंत्री का ट्वीट नहीं है, गृह मंत्री लापता है, गुमशुदा की तलाश के पोस्टर लग रहे हैं लोगों के, इनके इन्हों का अता पता नहीं है।
कहा जा रहा है कि मोदी जी ने साथ नहीं दिया इसलिए इमरान खान की कुर्सी चली गई।
अरे मोदी जी मोदी जी जो है ना वहां पर,
कुछ कुछ लोग ट्विटर पे लिख रहे हैं कि मोदी बचा सकते हैं और साथ
हाँ मोदी जी एक बार और बिरयानी अगर वहां साथ में बैठ के खा लेते तो शायद बच जाती कुर्सी, क्योंकि मोदी जी का और इमरान का बड़ा पुराना रिश्ता मुझे लगा, तभी वहां बिरयानी खाने पहुंच गए। और मोदी जी का रिश्ता बहुत पुराना, वाकई में ये भाजपा का रिश्ता बहुत पुराना है, तभी तो।
नहीं, तारीफ कर रहे हैं क्योंकि ताकतवर मानते हैं ना देश को, भारत को,
अरे क्या बात कर, भारत देश ताकतवर है, भारत देश पहले से ताकतवर।
तभी तो झुक गया इमरान।
मोदी, अरे सुन लीजिए, मोदी के आने से ताकतवर नहीं हुआ, फैक्ट समझिए, फैक्ट हो तो बात करिएगा, वरना अपने घर चले जाइएगा। 1971 जानते हैं, ठीक है, जब पाकिस्तान के दो टुकड़े गए 1972, इंदिरा गांधी ने जब दो टुकड़े गए, पाकिस्तान और बांग्लादेश बनाया। 1966 ताशकंद समझौता, जिस टाइम पे लाल बहादुर शास्त्री जी ने लाहौर तक घुस गए थे, आपको पता है किसी की औकात नहीं हुई थी, अमेरिका जैसी कंट्री की औकात नहीं हुई कि इंडिया के बीच में हस्तक्षेप कर दे। मोदी जी कहां तक घुस गए, ये ना।
सर्जिकल स्ट्राइक नहीं हुआ।
मोदी जी ने करी सर्जिकल स्ट्राइक और फिर वहां जाके बिरयानी भी खाई, और अभी तो नए प्रधानमंत्री को बधाई भी दे रहे हैं, ठीक है ना। और लाल बहादुर शास्त्री जी ने कड़े शब्दों में क्या दिया था उस टाइम पर कि अगर पाकिस्तान ने इस तरीके की हरकत करी और अगर लाल बहादुर शास्त्री जी की मृत्यु भी नहीं होती तो मैं ये भी आपको बता दूं कि आज पाकिस्तान हिंदुस्तान के अंदर विलय भी होता।
ये mohit sharma है, यही इनका अंदाज है। इसी अंदाज में बड़ी बेबाकी से अपनी बात को रखते हैं, बड़ी बेबाकी से तमाम सवालों का हमारे जवाब भी इन्होंने दे दिया। तो फिलहाल वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियोज़ में, बने रहे हमारे साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।